हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। आज हम बात करने वाले हैं Bollinger Band Strategy के बारे में। पर एक चीज का आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि ये वाली स्ट्रेटेजी जो है वो स्कैल्पिंग के लिए इस्तेमाल होगी, सबसे पहली चीज। और दूसरी चीज, हर यूजर के लिए नहीं है। जो लोगों का भी व्यू थोड़ा सा बड़ा होता है, थोड़ा सा बड़ा मतलब जितने भी लोग पांच मिनट के नीचे नहीं सोच पाते, वो लोग तो बिल्कुल इस वाली स्ट्रेटेजी से दूर रहना। स्ट्रेटेजी सुन सकते हो कि भविष्य में कभी छोटे टाइम फ्रेम का इस्तेमाल किया तो कैसे मुझे वर्किंग करनी है, पर क्या सजेशन रहेगा, हमेशा एक चीज का ध्यान रखना। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, कभी भी मैं जल्दबाजी करके एंट्री नहीं करूंगा। क्या रूल्स पे एंट्री करेंगे, कैसे करेंगे, ये सब मैं शेयर करने वाला हूं। पर सबसे पहला जरूरी रूल क्या आएगा, जल्दबाजी नहीं करूंगा। और दूसरी चीज, रिस्की स्ट्रेटेजी है तो स्टॉप लॉस बिल्कुल मेरा स्ट्रिक्ट रहेगा, मेरे दिमाग में रहेगा और मुझे सीधे क्या करना है, कट करना है। बस इतना ध्यान रखना है, चला तो ठीक, नहीं चला तो कोई बात नहीं। और प्रॉफिट जो है आपको अगले छह मिनट के अंदर में प्रॉफिट होगा। मात्र और मात्र कितना टाइम लगेगा, छह मिनट। बस आपको सही से दो चीज करना आना चाहिए। पहला क्या, पहला Bollinger Band indicator के साथ में जो स्ट्रेटेजी है उसको सही तरीके से अप्लाई करना, ठीक। और दूसरा जो यहाँ पे पॉइंट है वो ये है कि आप जो मार्केट डेप्थ होता है वो मार्केट डेप्थ को कितने अच्छे से रीड कर लेते हो कि यहाँ पे आपके बेस्ट बाय होते हैं, यहाँ पे आपके बेस्ट सेल होते हैं। तो ये जो मार्केट डेप्थ में करंट बायर्स होते हैं, इसको आप कैसे रीड करोगे, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर आपने इसको ढंग तरीके से रीड कर लिया, ढंग तरीके से रीड मतलब यहाँ पे सपोज एक अपन stock ले लेते हैं जिसकी अपन बात कर रहे हैं, आप अठारह सौ रुपए stock चल रहा है और यहाँ पे अठारह सौ दो दिख रहा है। अब क्या हुआ, मार्केट तेजी से टूटना शुरू हुआ, यहाँ पे अठारह सौ वाला एलिमिनेट हुआ, वन सेवन नाइन जीरो तक मार्केट टूट गया और यहाँ पे वन सेवन नाइन टू खड़ा हुआ है। अब क्या हुआ, जब बोलिंजर बैंड वाली स्ट्रेटेजी स्ट्राइक हुई तो यहाँ पे ये वाले बायर कंटिन्यूअसली ऊपर की तरफ भागने लगे और आप देखोगे कि वापस से स्क्रीन कहां तक पहुंची, वन एट वन जीरो तक। तो आपको ये मूव पकड़ने के लिए यहाँ पे लास्ट पॉइंट का वेट करना है कि किस वाली जगह पे यहाँ पे लास्ट में जो बायर है इसकी क्वांटिटी कितनी आ रही है। अगर आप लोग नहीं जानते हैं मार्केट डेप्थ क्या होता है तो उसके ऊपर मैंने स्पेसिफिक वीडियोस बना रखी है, आप जाके मेरे चैनल पे विजिट करेंगे तो आप देख लेंगे, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मेन चीज समझना क्या है, यहाँ पे हमें मेन चीज ये समझना है कि यहाँ पे जो एग्रेसिव बायर्स मौजूद हैं, जो बायर्स आपको यहाँ पे डेप्थ पे दिखाई देंगे, वो कैसा काम कर रहे हैं। अगर वो डेप्थ वाले बायर यहाँ पे ठीक ठाक काम कर रहे हैं तो आप क्या देखोगे कि यहाँ से लगा के यहाँ तक के बीच में जो मूव आएगा वो बड़ा मूव जनरेट कर देगा और अपनी स्ट्रेटेजी वर्क कर जाएगी। वर्क कब करेगी, मैंने दोनों कंडीशन बता दी है। मार्केट कंटिन्यूस गिर रहा होगा, ये स्ट्रेटेजी सिर्फ और सिर्फ गिरते में बाय करने वाली है। क्यों? क्योंकि गिरते में शार्प फॉल होता है और हम बोलिंजर बैंड के एक्सपेंशन का इस्तेमाल करेंगे कि यहाँ पे ज्यादा एक्सपेंशन हो गया है तो मैं सीधा सीधा बाय करूंगा। जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसकी अगर प्राइस नीचे निकल गई है तो मैं बाय करने को एकदम रेडी बैठा हूं। पर किसकी हेल्प से? मार्केट डेप्थ की हेल्प से। फिर रिपीट कर रहा हूं, मार्केट डेप्थ अगर सही होगा, आपने उसको सही तरीके से आइडेंटिफाई किया होगा, वहां पे बायर्स को जान लिया होगा, तो ही आप तेजी का मूव पकड़ पाएंगे। I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा यहाँ पे कि बोलिंजर बैंड का इस्तेमाल कैसे करना है। थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ते हैं और सीधे चलते हैं समझने स्ट्रेटेजी को। तो देखिए, अब मैंने स्ट्रेटेजी का मूल मंत्र बता दिया है, अब स्ट्रेटेजी क्या है वो समझो।
ये आपका बोलिंजर बैंड ऐसा ही फैलता है, ऊपर से भी ये ऐसा कुछ आ रहा होगा और यहाँ पे आपको ऐसा गिरता हुआ मार्केट दिख रहा होगा। अब कंडीशन क्या बनेगी देखना, आपका ये stock टूटना शुरू हुआ या निफ्टी का फ्यूचर आप पकड़ सकते हो, बिल्कुल बोलिंजर बैंड से चिपक के चलता है, फिर बीच में खरा कैंडल बनता है। अब देखना यहाँ पर अब क्या केस होगा। अब यहाँ पे एक ऐसा फॉल आता है जिसमें कि क्लोजिंग, क्या बोला मैंने, इस स्पेसिफिक तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हम चार्ट देख रहे हैं और तीन मिनट के टाइम फ्रेम पे इस वाले कैंडल की क्लोजिंग बोलिंजर बैंड के बाहर आ गई है। जब ये बोलिंजर बैंड के बाहर क्लोजिंग आ गई, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं शांति से वेट करूंगा। शांति से वेट मतलब मेरे को जाना है मार्केट डेप्थ को देखने, फटाफट से तेजी से मैं खोलूंगा, मार्केट डेप्थ को जाके आइडेंटिफाई करना शुरू करूंगा। और वहां पे जाकर के मैं देख रहा हूं कि मार्केट डेप्थ कैसा काम कर रहा है, क्या कंडीशन बन रहा है, कितने बायर हैं। और जिस वाले पॉइंट ऑफ टाइम पे जाके यहाँ पे बड़े वाले बायर्स एक्टिव हुए, उसी के नीचे का स्टॉप लॉस लगा करके और यहाँ पर जैसी प्राइस हल्का सा ऊपर बढ़ना शुरू होगी और मैं एंट्री कर दूंगा। टारगेट क्या होगा, टारगेट कुछ नहीं होगा, जैसे ही प्राइस मूव करेगी आपका स्टॉप लॉस कहाँ होगा, बोले स्टॉप लॉस है मेरा जस्ट उस बायर के नीचे। कहने का मतलब अगर अठारह सौ रुपए पर वो बायर था, एग्जांपल के तौर पर अठारह सौ रुपए पर उसने एक लाख क्वांटिटी लगा रखी थी, अपन एक एग्जांपल ले रहे हैं, तो आपका स्टॉप लॉस 1798 होगा बस। इससे ज्यादा स्टॉप लॉस आपको नहीं देना, दो पॉइंट का स्टॉप लॉस। और जैसे ही ये मूव करेगा दस पॉइंट बढ़ गया, बाहर हो जाना। अब इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कि वो और अंदर में कितना अंदर गया, पूरी चाली रिवर्स हो गई क्या, यहाँ से बाजार ने तेजी वापस से बना ली क्या, उससे हमें कोई भी लेना देना नहीं है। अब मैं एक बार इस पूरी प्रोसेस को इजी वे में वापस से रिपीट कर रहा हूं, फिर मैं चार्ट पे चल के समझाऊंगा और आसान हो जाएगा, ध्यान से देखना। ये हमारा बोलिंजर बैंड था, ठीक है। प्राइस गिरना शुरू हुई, गिरना शुरू हुई, गिरना शुरू हुई, एक बार अंदर गई और स्पीड से गिरी। अब अंदर जाना नहीं जाना जरूरी नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं कि अंदर जाए ही, क्लियर। अब जब ये स्पीड से नीचे की तरफ गिरी, नीचे की तरफ गिरने के बाद क्या कंडीशन बनेगी, यहां से आपको बाहर क्लोजिंग मिल जाएगा बोलिंजर बैंड से, बोलिंजर बैंड से आपको बाहर क्लोज मिल जाएगा। जब एक बार मुझे बोलिंजर बैंड से बाहर क्लोज मिल जाएगा तो वहां पे मैं क्या करने वाला हूं, शांति से जाके मार्केट डेप्थ को देखूंगा और मार्केट डेप्थ को देखने पर मुझे एक रेट ऐसा मिलेगा जिसपे सबसे ज्यादा बायर्स होंगे, वो उस प्राइस को रोकना चाहते होंगे, काफी फॉल हो चुका होगा, वो चाहते हैं कि वहां जाके एक बार प्राइस रुके। अगर आपने इसको सही तरीके से क्या कर लिया, रीड कर लिया, तो आप वो लेवल आइडेंटिफाई कर लोगे, उस लेवल के दो पॉइंट नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है और सीधा हमको वापस से मार्केट करके माल उठाना है। अठारह सौ पे हमें नहीं मिलेगा, हो सकता है हमें अठारह सौ एक पे, अठारह सौ दो पे करके उठाना पड़े। आप वो माल उठाना और क्या कंडीशन बनेगी, हमारा टारगेट क्या रहेगा, जैसे ही सीधा दस पॉइंट मिला हम आउट हो गए। अब ये आप अपनी सूझबूझता और समझदारी के अकॉर्डिंग कर सकते हो। एक चीज इसमें ध्यान रखना, रिस्की क्यों है, फॉलिंग नाइफ है। क्या मार्केट और टूट सकता था? हाँ बिल्कुल टूट सकता था। उसके लिए मैंने क्या कहा है, आपको मार्केट डेप्थ को देखना पड़ेगा।
आई होप आप लोगों को अभी तक स्ट्रेटेजी क्लियर हो चुकी होगी। अब चार्ट पे चल के मैं आपको निफ्टी का फ्यूचर्स दिखाऊंगा और और भी ऐसे stock दिखाऊंगा जिसमें ऐसा हुआ है। टाइम फ्रेम जो है हम तीन मिनट का इस्तेमाल करने वाले हैं, तो फटाफट से चलेंगे चार्ट पर। अभी जो है हम यहाँ पे चार्ट पे आ गए हैं। अब चार्ट पे आने के बाद आप ध्यान से एक चीज को देखो जो मैं आपको बता रहा था। यहाँ पे देखो प्राइस गिरना शुरू हुई, वीवीएफ के नीचे बंद हुई, क्लोजिंग दे दी। अब आपको लगेगा यहीं से तेजी आनी चाहिए, यहीं से मेरा काम हो जाएगा। एक एग्जाम्पल लेते हैं कि यहाँ से कितने पॉइंट बनते हैं अगर हम एक बार को लेते तो। अगर निफ्टी है तो देखो कितने का रेट है, पच्चीस हजार दो सौ का। ये निफ्टी का फ्यूचर्स का चार्ट मैंने लगाया और ये bollinger bands में लगा दिए बिना कोई चेंज के। जो एक्चुअल bollinger bands आते हैं ये वही bollinger bands हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे क्या प्राइस का मूव आया। अगर यहाँ पे निफ्टी कितनी थी twenty five two eighty four, clear है। ऊपर की तरफ बढ़ के कितनी हो गई 25,299। तो कोई मूव है, बिल्कुल भी मूव नहीं है। निफ्टी के हिसाब से हमें कम से कम 20 पॉइंट से 25 पॉइंट मिलने चाहिए। बाकी stock के हिसाब से हम 5 पॉइंट से 10 पॉइंट लेकर के चल रहे हैं। तेज मोमेंटम आएगा, क्वांटिटी यहाँ पे हम बड़े डालेंगे और फटाफट से आउट होंगे। अब देखो क्या यहाँ पे मुझे बाय करना चाहिए था, ये टोटली डिपेंड करता है कि आपने मार्केट डेप्थ उस वक्त के हिसाब से क्या देखी। अगर आप उस वक्त मार्केट डेप्थ को देखते आपको ऊपर से सेलिंग दिखाई देती, जैसे ही प्राइस ऊपर गई आपको ऊपर में सेलर मिल जाते, आपको वहां से बाहर निकलना था। आप मार्केट डेप्थ को देख रहे होगे, वहां पे क्या होगा, क्वांटिटी चल रही है, चल रही है, चल रही है और यहाँ पे बड़ा सेलर बैठा हुआ है, तो आप बिल्कुल बाहर निकल जाओ। अच्छा एक और चीज है, इसके लिए आप ऑर्डर फ्लो का इस्तेमाल भी कर सकते हो। ऑर्डर फ्लो क्या होता है, ऑर्डर फ्लो एक स्पेशल प्रकार का चार्ट है। अब क्योंकि वो पेड सॉफ्टवेयर है तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं करना चाहूंगा। आप चाहो तो अपने हिसाब से उसे परचेस करके उसका इस्तेमाल कर सकते हो। सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, गो चार्टिंग। तो आप जाओ जाकर के उसे देख सकते हो कि वो कैसा काम करेगा। यहाँ पे ऑर्डर फ्लो में बायर्स आ रहे हैं क्या, अगर इस वाली जगह पर डेल्टा पॉजिटिव होगा तो ये वर्क कर जाएगा। तो इससे बहुत सारी स्ट्रेटेजीज और फर्दर आ जाती है। अब यहाँ पे पॉइंट ये आ जाता है कि कितने लोगों को ऑर्डर फ्लो आता है, अब पता चला आता ही नहीं है। अब आता ही नहीं है तो फिर उसको सीखना पड़ेगा, तो उसके लिए बिल्कुल बेसिक से हमको चीजों को समझना पड़ेगा। तो पहले आप अभी स्ट्रेटेजी को समझो, फिर आने वाले समय में जब मैं और वीडियोस बनाऊंगा तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको free of cost go charting के बारे में उसके ऑर्डर फ्लो एनालिसिस कैसे करने हैं वो भी सारी चीजें सीखने को मिल जाएगी। अब यहाँ देखो प्राइस कंटिन्यूस टूट रही थी, टूट रही थी, टूट रही थी और यहीं पे मैं बोल रहा था कि आपको एक सॉलिड क्लोज मिलेगा। अब आपको जैसे सॉलिड क्लोज मिला, प्राइस ने अंदर एंट्री करी और आपने यहाँ पे एंट्री करी और ये नीचे का आपका स्टॉप लॉस, आपको मूव मिल जाएगा जो मूव आपको चाहिए था। अब यहाँ देखो, यहाँ पर भी वही सेम केस है। इस वाली जगह पे अगर आप देखोगे तो प्राइस ने तोड़ा और बिल्कुल बहुत दूर जाके बंद किया। जैसे दूर जाके बंद किया, आपने एंट्री करी, नीचे का स्टॉप लॉस लगाया। मार्केट डेप्थ कंटिन्यूस देख रहे हैं हम, मार्केट डेप्थ को देखना नहीं भूलना है। हमारी मार्केट डेप्थ बायर और सेलर के बीच में यहाँ पे जो क्वांटिटी लगी रहती है इनका विशेष ध्यान रखना है। इसमें से एक क्वांटिटी जरूर बड़ी होगी। निफ्टी के साथ मैं आपको शो कर रहा हूं, पर स्टॉक्स पे ये और अच्छा काम करेगा। अब देखो ये वाला मूव आपको पूरा मिला, तो यहाँ पे आपको 25 से 30 पॉइंट स्पीड से मिल जाएंगे। बस आप क्या कर रहे हो, एंटी ट्रेड कर रहे हो, तो थोड़ा सा रिस्क एसोसिएट है। एक आध stock के साथ समझाता हूं और क्लियर होगा कौन से stock पे काम करना है जो तेजी से टूटा और वापस पलटने का दम रखता है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है कौन से stock है जो बुलिश टेरिटरी में चल रहे हैं, किसमें, बुलिश टेरिटरी में, और थोड़ा बहुत स्पीड से फॉल करेंगे और वापस पलटेंगे तो मेरे को वहां पे एंट्री करनी है।
फटाफट से कुछ एग्जांपल आपके साथ में शेयर करता हूं। अब जैसे कि आप लोगों को चार्ट पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मैं एनएमडीसी के चार्ट पे आ गया हूँ। कंडीशन आपको सामने दिखाई देगी, ये स्पीड से फॉल आया और स्पीड से फॉल होने के बाद यहाँ देखो, यहाँ पे जाके क्लोज हुआ नीचे, नीचे क्लोज होने के बाद आया टर्न अराउंड। अगर आप उस वक्त मार्केट डेप्थ देख रहे हो तो आपको एक चीज बिल्कुल पता चल जाता है कि इस वाली जगह पे इसके पहले भी stock ठहरा हुआ है, यहीं पे बड़े बायर्स आए थे, अभी भी आपको यहीं पे ही बड़े बायर्स दिखेंगे। तो 214 का लेवल ऐसा होता है जहां पे हो सकता है आपको बड़ी क्वांटिटी दिख जाती है, चालीस हजार, पचास हजार, एक लाख। अब आपको क्या करना था, बस उसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के और यहाँ पे एंट्री करनी थी, ये आपको मूव मिला, आपका काम हो गया। अब मैं नहीं बोल रहा हूँ कि इतने बड़े मूव के लिए हमें वेट करना है, नहीं, पर आप आराम से ये मिड रेंज के लिए जो बीच वाला ऐसे में चलता है उसका वेट कर सकते हो। ये उसका स्टैंडर्ड डेविएशन पॉजिटिव साइड का और ये उसका स्टैंडर्ड डेविएशन नेगेटिव साइड का है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ बस इसका वेट करना है। आप बहुत ईजिली यहाँ से मूव्स को कैच कर लोगे। और स्टॉक्स का एग्जांपल मैं शेयर करता हूँ या इनफैक्ट इसी को पीछे लेके चलता हूँ। यहाँ पर भी देखो ये मार्केट खुला और मार्केट खुलने के साथ ही यहाँ पे क्या कंडीशन बनी कि मार्केट खुला गैप डाउन, वीवेप के बाहर आप आ गए। जैसे ही आप वीवेप के बाहर आए, यहाँ पे आपको नीचे ट्रैक करना है क्या रेंज है, उसके बाद ये आपकी एंट्री आई और ये आपका टर्न अराउंड आया। अगर आप वेट करते मिड लाइन टच हो गई, तो इसलिए आपको इसमें चांसेस बनेगा। आप स्टॉक्स पे थोड़ा सा अगर मास्टरी कर लोगे तो यहाँ पे बेटर ट्रेड्स की अपॉर्चुनिटी ढूंढ पाओगे। वॉल्यूम वाला stock चुने, कोशिश करें कि उसमें हैवी वॉल्यूम होता हो। दो एक एग्जांपल और शेयर कर देता हूं। अब जो है मैं यहाँ पे दूसरे stock पे आ गया हूं जिसका नाम है एनटीपीसी। अभी आप लोगों को पता है कि एनटीपीसी भी बुलिश टेरिटरी का stock है, एनएमडीसी बुलिश टेरिटरी का stock, इन्होंने काफी ज्यादा तेजी करी है। तो ये छोटा मोटा फॉल भी करेंगे तो रिकवरी करने के इनमें हाई चांस होते हैं, क्योंकि यहाँ पे बड़े बायर्स बैठे हुए हैं। आपको सिर्फ बड़े बायर्स को आइडेंटिफाई करना है। अब क्या कंडीशन बनी, stock टूट रहा है, टूट रहा है, टूट रहा है। अब देखो यहाँ नीचे बंद नहीं कर रहा है, पर यहाँ जहाँ देखो यहाँ जाके उसने नीचे बंद किया, बाहर बंद कर दिया। जैसे ही उसने बाहर बंद किया आपको यहाँ पे एक मूव मिलेगा। यहाँ देखो यहाँ बाहर बंद किया एक मूव आया, यहाँ पे बाहर बंद किया एक मूव आया। अब मेरे को क्या कैंडल क्लोजिंग का वेट करना है? नहीं, मैंने ऐसा बोला ही नहीं है। अपने नियम में था ही नहीं कैंडल क्लोज, अपने नियम में था मार्केट डेप्थ, कि मार्केट डेप्थ पे आपने क्या देखा, यहाँ बायर था, अगर आपको यहाँ बायर दिख रहा था तो आपको उसके सहारे बस पीछे से स्टॉप लॉस लगा के एंट्री करनी है। ये एक्चुअली में हमारा ट्रेड सेटअप है। मूव मिल गया, एग्जिट। फिर से क्या हुआ, वही कंडीशन बनी, यहाँ पे आया नीचे, बाहर बंद हुआ, बाहर बंद हुआ, एंट्री होल्ड करा, मूव मिल गया। फिर नीचे बाहर बंद हुआ, वापस से मूव करा, मूव मिल गया। तो आपको कंटिन्यूसली इस प्रकार के सॉलिड मूव्स मिल जाएंगे। ये था ओवरऑल सिनेरियो जब हम बात करते हैं Bollinger bands थ्योरी की। अगर आप लोगों को ये स्ट्रेटेजी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये स्ट्रेटेजी आपको कैसी लगी है। इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।